हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन Baidyanath Ashwagandharishta syrup के बारे में। जी हाँ, बैद्यनाथ का अश्वगंधारिष्ट सिरप खासकर पुरुषों और महिलाओं में बहुत ही अच्छा सिरप, बहुत ही अच्छा टॉनिक माना जाता है, क्योंकि ये शारीरिक कमजोरी को दूर करता है, साथ ही साथ जो मेंटल हेल्थ को इंप्रूव करता है, यानी कि मानसिक कमजोरी को दूर करेगा, नसों की कमजोरी, जो नर्व्स की कमजोरी होती है उसको दूर करेगा, साथ ही साथ आपका थकान, आपका तनाव, आपका चिंता मिटाएगा, साथ ही साथ स्टेमिना बढ़ाने के लिए ये टॉनिक, ये सिरप दिया जाता है और इसका असर भी देखने को मिलता है। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे वैद्यनाथ के अश्वगंधा टॉनिक के अंदर मेन कंटेंट क्या-क्या मिले हुए होते हैं, इसका उपयोग कहां-कहां होता है, इसके काम करने का तरीका क्या है, इसका डोज क्या है, इसका प्रिकॉशन, इसका साइड इफेक्ट, मतलब इस सिरप की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, वैद्यनाथ का अश्वगंधा सिरप एक कंप्लीट आयुर्वेदिक टॉनिक या आयुर्वेदिक सिरप माना जाता है, जिसमें जो मेन कंटेंट मिले होंगे सब आयुर्वेदिक कंटेंट मिले होते हैं। जी हाँ, सबसे पहले मेन अमाउंट इसमें अश्वगंधा मिला होता है, मंजिष्ठा मिला होगा, दौर हरिद्रा मिला होगा, मुस्ताका मिला होगा, अर्जुना मिला होगा, मुसली मिला होगा, त्रिवत मिला होगा, विदरी मिला होगा, हरिताकी, श्वेता सरिवा, हरिद्रा यस्ती और रसना, ये सारे जितने भी कंटेंट हैं सब आयुर्वेदिक कंटेंट के द्वारा ये सिरप बनाया जाता है। कंपनी की बात कर ले तो श्री बैद्यनाथ आयुर्वेद भवन प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। 30 डिग्री के बिलो स्टोर करते हैं और साढ़े चार सौ एम एल के एक बॉटल के सिरप की कीमत 230-238 के आसपास एमआरपी आती है। डियर, बात करेंगे इसके उपयोग की। जी हाँ, ये अश्वगंधा सिरप किन किन कंडीशन में दिया जाता है, डॉक्टर कब कब इसे आपको देते हैं। तो मेनली ये सिरप क्या करता है, स्टेमिना को इंप्रूव करने के लिए होता है। जी हाँ, स्टेमिना को इंप्रूव करेगा, साथ ही साथ एनर्जी लेवल जो आपका थकान वगैरह है, कमजोरी है, उसको दूर करेगा, एनर्जी लेवल आपके बॉडी में मेंटेन करेगा, साथ ही साथ आपके बॉडी को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगा, आपकी इम्यूनिटी यानी कि इम्यून सिस्टम को भी बूस्ट करने का काम करता है, आपके मेमोरी यानी कि याददाश्त को बढ़ाता है, मेमोरी को सॉफ्ट करता है, साथ ही साथ आपका फोकस मेंटेन करेगा। मतलब आपके बॉडी में बहुत ढेर सारे ये एक्टिविटी, बहुत ढेर सारा रोल ये प्ले करता है। जैसे आपकी इम्यूनिटी बूस्ट किया, आपको ताकत दिया, स्टेमिना दिया, मेमोरी को साफ किया, साथ ही साथ फोकस को मेंटेन किया। तो ये सारे यूज इस अश्वगंधा सिरप के देखने को मिलते हैं। अब हम बात करेंगे काम कैसे करता है। देखिए, जो अलग-अलग कंटेंट है, अश्वगंधा, हरिताकी, श्वेता, हरिद्रा, ये सबका अलग-अलग रोल होता है। तो मेनली ये सारे मिलकर क्या करते हैं, आपके नर्वस सिस्टम को क्या करते हैं, इंप्रूव करते हैं, स्ट्रेंथन करते हैं, साथ ही साथ ओवरऑल आपका जो इम्यूनिटी है उसको बूस्टअप कर देंगे। बात करेंगे इसके साथ साथ ये आपका अंदर एनर्जी लेवल को मेंटेन करेगा। जी हाँ, एनर्जी लेवल को इंक्रीज करेगा, साथ ही साथ फिजिकल स्टेमिना जो होता है बॉडी का उसको भी इंप्रूव करने का काम करता है, साथ ही साथ बॉडी में ऑक्सीजन का फ्लो को बढ़ाता है। जी हाँ, ब्लड में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ाता है, ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन रहेगा तो ज्यादा से ज्यादा बॉडी ऑक्सीजन पाके बेटर फंक्शनिंग करेगी और बॉडी को एक तरह से एनर्जी जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड कराएगा। साथ ही साथ ये मेंटल हेल्थ को भी बूस्ट करने का काम करता है। तो इस प्रकार से जो अश्वगंधा सिरप है अपना रोल बॉडी में प्ले करेगा। बात करेंगे इसके डोज की, तो मेनली आपको तीन से छः स्पून, जी हाँ, तीन से छः टीस्पून वाटर के साथ दिन में दो बार खाने के साथ आप इसे ले सकते हो, या आपके डॉक्टर के सलाह के बाद डॉक्टर आपको जिस टाइम बोले उसके हिसाब से आप लोगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। बात करेंगे इससे जुड़े कुछ प्रिकॉशन की, तो जितना भी डोज बताया जाए उससे ज़्यादा कभी न लें। साथ ही साथ बच्चों के पहुंच से इसे दूर रखें। इस्तेमाल करने से पहले इसके लेवल का डायरेक्शन अवश्य पढ़ें। इस सिरप को, इस टॉनिक को कूल प्लेस, ड्राई प्लेस और डायरेक्ट सनलाइट से दूर रखें। बात करेंगे साइड इफेक्ट की, तो जैसा कि हमने बताया अश्वगंधा सिरप के अंदर जितने भी कंटेंट हैं सब के सब आयुर्वेदिक मेडिसिन होती हैं, आयुर्वेदिक कंटेंट होते हैं, इसलिए इसका ज़्यादातर कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता, जो कि एक बहुत ही अच्छा टॉनिक हो जाता है एज कंपेयर टू जो इंग्लिश दवाएं होती, इंग्लिश सिरप होती उसके कंपेरिजन में। सो डियर स्टूडेंट, ये था आपका Baidyanath Ashwagandharishta syrup. जी हाँ, एक ऐसा सिरप जो कि पुरुषों में, महिलाओं में बहुत ही अच्छा रोल प्ले करता है, शारीरिक कमजोरी, मानसिक कमजोरी को दूर करता है, इम्यूनिटी बूस्ट करेगा, मेंटल हेल्थ को इंप्रूव करेगा, थकान कमजोरी दूर करेगा, स्टेमिना बढ़ाएगा। ये सारी चीज़ें, ये सारे रोल हमारे बॉडी में ये अश्वगंधारिष्ट सिरप आपको देखने को मिलता है। इस सिरप की जानकारी कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला सिरप किसके बारे में बताएं, उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। इसी तरीके से और भी सिरप, और भी टॉनिक, और भी दवाई की जानकारी चाहिए तो एक बार इस प्लेलिस्ट को भी जरूर विजिट कीजिए। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much dear, all the very best.